अगर आप वर्मी कंपोस्ट तयार कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत आवश्य के वीडियो को पूरा देखेगा एक महतपूर्ण जानकरी आप सभी लोगों के साथ आज हम शेयर करेंगे आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वर्मी कमपोस्ट को किस प्रकार से आहार दिया जाता है कौन-कौन से आहार हम वर्मी कमपोस्ट को दे सकते हैं जिससे कि हमारा वर्मी कमपोस्ट बहुत जल्दी तयार होई यहाँ पे हम केच्व को अभी तक मैंने दो प्रकार के आहर दिये एक तो मैंने आपको पहले ही वीडियो के माध्यम से बता दिया है कि अभी तक मैंने सरसों की जो खली आती है उसको शाम को गला के सुबा उसका इस प्रकार से छड़काव करता हूँ तो यहाँ पे आज हम दे रहे हैं चाज चाज को बेशन के घोल के साथ मिला के दोनों को मिक्स करके हम यहाँ पे इनका छिड़काव कर रहे हैं जिससे की केच्वे बहुत जल्दी बढ़ते हैं अंडों की संख्या भी बढ़ती है साथ साथ अपका जैसी आपके बेड में केच्वो की संख्या बढ़ेगी वैसे वैसे आपका खाद भी बहुत जल्दी तयार हो जाएगा यहाँ पे एक बात का अवश्य ध्यान रखे कि आपका चाज एक दो दिन से जादा पुराना नहीं होना चीए अगर चाज जादा पुराना हो जाएगा पांच-छे दिन का हो जाएगा तो वो जहर की तरह काम करेगा तो उसको अपने बेड में बिल्कुल न डाले बिल्कुल ताजा एक दो दिन पुराना चाज ही अपने बेड में डाले तो इस प्रकार से बेशन का गोल मिला Mixer करके इस प्रकार से आप इस बैड में छड़काव कर सकते हैं इससे आपके केच्व की साइस बड़ेगी केच्व के बहुत जल्दी विकसित होंगे साथ-साथ यहां पे उसमें प्रोसेस में भी बहुत जल्दी सुधार आएगा तो यहाँ पे दो आहर अभी तक मैंने दिये हैं एक तो सरसो की खली के बारे में आपको बताया था और यहाँ पे यह बैसन और छाज का घोलम यहाँ पे दे रहे हैं अगर आपको ऐसी ही वीडियो और भी जानना है रोचक तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा हम यहाँ पे पेकिंग और किस प्रकार से इसको मार्केट में बेचते हैं उसके बारे में आने वाले समय में वीडियो लेके आएंगे अगर आपको और भी जान करें चीए तो दिये गए नमबरों पर संपर्क